पंजाब के जिला मोगा के दश्मेश नगर स्थित एक प्राइवेट आंखो के अस्पताल में एक नौजवान डॉक्टर का शव संदिग्द परिस्थितियों में बरामन हुआ है शव खून से लटपत हालत में मिला है और उसे देख कर अंदाजा लगाया जा सकता है कि शव पिछले तीन चार दिनों से यहां पड़ा हुआ है मिली जानकारी के नुसार ये शव अस्पताल के मालिक के बेटे का है वहीं इस संबंध में सूचना मिलते ही संबंधित थाने की पुलिस मौके पर पहुँच गई और शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए अस्पताल भिछवा दिया पुलिस का कहना है कि मौतक के पारिवारिक सदस्य छुटिया मनाने कहीं बाहर गए हुए थे और मौतक लड़का अकेला ही रह रहा था उनने कहा कि शव को देख कर अशंका जताई जा रही है कि शायद लड़के की हत्या की गई है बागी इस मामले के सच्चाई पोस्ट माटम रिपोर्ट आने के बाद ही सामने आपाएगी कि डार्टर के बेट गी है तो देखेंगे तर ताम की बात ही पोस्ट माटम के बात ही